Hello दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल TAIYARI JEET में। जैसा कि आपको पता है कि आपका अर्धवार्षिक पेपर यहाँ पर होने लगे हैं, तो हम देखने वाले हैं अर्धवार्षिक मूल्यांकन प्रश्न पत्र 2022-23 कक्षा सातवीं के विषय विज्ञान हिंदी मीडियम से जो आपको पेपर यहाँ पर मिलने वाला है। ये पेपर आपका 100% रियल पेपर होने वाला है। यदि आपने अभी तक हमारा इंग्लिश पेपर नहीं देखा है तो आप वो देख लीजिए, जाकर मिला लीजिए, आपका वही पेपर फंसा था जो हमने पहले डाला था। तो आपको यहाँ पर 100% रियल पेपर मिलने वाले हैं। यदि आप चैनल पर पहली बार आते हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ जो बेल आइकन होगा उसको ऑल पर सेलेक्ट कर दीजिए। इससे क्या होगा कि आपको आगे आने वाली वीडियो के हल सबसे पहले मिल सकेंगे। समय अवधि आपको यहाँ पर 3 घंटे की दी जाती है और यहाँ पर आपको क्या करना है, निम्न जानकारी भरनी है। यहाँ पर आपको अपना नाम, पिताजी का नाम, शाला का नाम और ब्लॉक का नाम यहाँ पर भरेंगे। इसके बाद यहाँ पर जिला नाम लिखेंगे और यहाँ पर रोल नंबर। इससे संबंधित यदि आपको कोई जानकारी भरने में दिक्कत आती है तो आप टीचर से पूछ सकते हैं, डरने की कोई बात नहीं है, पूछ सकते हैं आप। यहाँ पर लिखेंगे प्रश्नों की संख्या टोटल कितनी है 22 और यहाँ पर पूर्णांक कितना है 50। यदि आप ये वीडियो देखकर जाते हैं तो इसकी 100% गारंटी है कि आपके 50 में से 50 नंबर आएंगे। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन देख लेते हैं, पहला क्वेश्चन हमारा क्या दिया गया है। तो यहाँ पर यहाँ कार्य प्रारंभ करें। यहाँ पर लिखा है बहुविकल्पीय प्रश्न 1 से 10 तक के। निर्देश दिया है प्रश्नों को पढ़कर नीचे दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प चुनकर लिखिए। तो पहला यहाँ पर लिखा है आ और यहाँ पर लिखा है बा। तो देखिए बसा यानी होता है तेल, तो पहले का हमको मिलाना है, बसा का किससे मिला देंगे, घी या तेल, दोनों चीज़ें होती हैं। इसके बाद विटामिन ए, विटामिन ए में हमारा क्या आता है, पालक, गाजर यानी फल। इसके बाद अगला है विटामिन सी, मतलब होता है खट्टी चीज़ें यानी आंवला। इसके बाद विटामिन डी कौन रह गया आपका, विटामिन डी होता है सूर्य की किरणें। तो अच्छे से इसको मिला लीजिए, ये वाले आपके आंसर हो जाएंगे। अब देखना इसका आंसर कहाँ दिया गया है, मतलब ए का, ए का कौन सा है आपका दूसरा, और यहाँ पर बी का देखेंगे तो बी का कौन सा है आपका, ये बी वाले का आपको किससे मिलाना है, पहले वाले से। तो ये हमारे कहाँ दिया गया है, देखिए यहाँ पर आंसर मिला लेते हैं, ये दिया गया है, इस वाले में दिया है, देखिए ऑप्शन नंबर सी वाले में। तो पहले का हमने किससे मिलाया था, दूसरे वाले से, देख लीजिए पहले का दूसरे से और दूसरे वाले का पहले से। तो यहाँ रखा बी का एक से और सी का मिलाया था चौथे वाले से, सी चौथा, और डी का तीसरे वाले से, तो डी तीसरा। तो ये क्वेश्चन हमारा पहले का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अच्छे से याद करते चलिए, रटना नहीं है आपको। यहाँ पर क्वेश्चन दिखा है अगला क्वेश्चन नंबर दिया है दूसरा, कौन सा पदार्थ जल में पूर्णतः विलय हो जाता है। विलय मतलब घुल जाता है। चाय पत्ती घुलती है क्या? नहीं। चौक नहीं। बालू मतलब होती है बजरी यानी रेत, धूल जो आप डालते हैं तो वो घुल जाती है क्या? नहीं। तो इसका आंसर सही हो जाएगा हमारा चाय, मतलब वो शक्कर। तो आपको पता है चीनी, चीनी मतलब होती है शक्कर, शक्कर को पानी में डालेंगे तो आप पूरी तरह से घुल जाएगी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं तीसरा। तो तीसरा क्वेश्चन दिया गया, अच्छे से देखेंगे क्या लिखा, उत्क्रमित किए जाने वाले पदार्थ का उदाहरण। यानी उत्क्रमित मतलब होता है कि एक बार जो परिवर्तन हो गया पुनः दोबारा से उसको सही करना, यानी कोई पेंसिल टूट गई है तो उसको जोड़ना, ये हो जाएगा उत्क्रमित करना। तो आप कौन कौन सी चीज़ें उत्क्रमित कर सकते हैं, ऑप्शन दिए गए हैं, आपको देख लेना है यहाँ पर। तो पहला ऑप्शन दिया गया हमारा दूध से दही बनना, गीले कपड़े से सूखे कपड़े, कली से फूल बनना या अनाज से कोई चीज़ बनाना। तो आप इसमें से कोई चीज़ बना सकते हैं। देखिए दूध से दही बन गया तो आप दही से दूध नहीं बना सकते। यदि कली से फूल बन गया तो फूल से आप कली नहीं बना सकते। यदि अनाज से आपने रोटियां बना ली या आटा पिसवा लिया तो उसे अनाज नहीं बना सकते। तो इसका सही हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी कपड़े गीले हो गए हैं तो उन्हें सुखा सकते हैं तो फिर से सुखाकर या गीले कर सकते हैं। दोनों चीज़ें कर सकते हैं, गीला है तो सुखा सकते हैं और सुखा सूखा है तो गीला कर सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर हमारा बी सही हो जाएगा तीसरे नंबर का। क्वेश्चन नंबर चौथा देख लेते हैं। यहाँ पर लिखा पर्वतीय प्रदेशों में जो वृक्षों के पत्ते होते हैं किस प्रकार के होते हैं। ऑप्शन पहले लिखा चौड़ी फलक वाले, यहाँ पर सक्रिय आकार वाले, कांटेदार या गोलाकार के। तो इसका आंसर आपको यहाँ पर स्क्रीन पर दिख रहा होगा, गोला लगा होगा या सही कटेक लगा होगा, तो वो आपको यहाँ पर लिख लेना है। अगला क्वेश्चन लिखा पांचवा, हमारे परिवेश में होने वाले परिवर्तन जिनके प्रति हम अनुक्रिया करते हैं क्या कहलाते हैं। यानी जिनके होते ही क्रिया करते हैं, पहला उद्दीपन, श्वसन, उत्सर्जन या वृद्धि। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका उद्दीपन। क्या हो जाएगा? उद्दीपन। इसके बाद अगला क्वेश्चन, यदि कोई डाउट है तो कमेंट में जाकर जरूर पूछ सकते हैं आप। यहाँ पर अगला क्वेश्चन लिखा है हमारा सुई मशीन की, यहाँ पर लिखा है सिलाई मशीन में सुई की गति करना, सुई का गति करना निम्नलिखित में से किस गति का उदाहरण है? रेखीय गति, आवर्ती गति, दोलनी गति या वृत्तीय गति। तो इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा वृत्तीय गति, या मतलब वृत्तीय नहीं, यहाँ पर हो जाएगी आवर्ती गति। आवर्ती गति होती है मतलब उसी रास्ते से हर बार गुजरना, इसी को हम क्या बोलते हैं? आवर्ती गति बोलते हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखेंगे सातवां, दिए गए परिपथ में दोनों तारों के मध्य किस वस्तु को रखने पर बल्ब जलेगा? पहला ऑप्शन लिखा है हमारा गंधक, कोयला, लोहे की छड़ या लकड़ी। तो यहाँ पर समझ लीजिए, देखिए ये चित्र दिया गया है, ये चित्र दिया है, इसको देखेंगे। ये यहाँ पर सेल लगा हुआ है, यहाँ पर बल्ब लगा हुआ है, यहाँ पर ये तार टूटा है। इसके बीच में हम कौन सी चीज़ रखें जिससे कि ये जल जाए? तो ऑप्शन में आपके पास एक कोयला है, एक लकड़ी है और एक गंधक है और एक यहाँ पर लोहे का टुकड़ा है। तो आपको पता है यहाँ पर लोहे का टुकड़ा हम रखेंगे तो उसमें करंट है वो फ्लो हो जाएगा, यानी गुजर जाएगा और बल्ब जल जाएगा। तो आशा है कि आपने अच्छे से समझ लिया होगा। तो यहाँ पर कौन सी चीज़ रखेंगे हम? लोहे की छड़। तो लोहे की छड़ यदि हम रखते हैं इनके बीच में, टुकड़ों के, यानी दो टुकड़ों के बीच में, तो हमारे जो बल्ब होगा वो जल जाएगा। आप कभी भी यदि किसी चीज़ को लाइट की चीज़ है तो उसको अगर टच करना चाहते हैं तो कभी भी लोहे की चीज़ से मत कीजिएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन लिखा है आठ, दिए गए चित्र में बूझो एक जलती हुई मोमबत्ती को दो भिन्न नलियों के चित्र ए, यानी ए आ मतलब जे और बा मतलब ये वाला में देखता है, किस स्थिति में आंख से मोमबत्ती स्पष्ट रूप से दिखाई देती है। तो यहाँ पर देख लीजिए, ये लड़के के पास जो मोमबत्ती है यहाँ पर देखेंगे तो इसके पास ये सीधी है, सीधी है और इसमें देखेंगे तो इसके पास ये टेढ़ा है, ठीक है। तो यहाँ पर टेढ़ा है तो आप देख सकते हैं, तो ये वाले को मतलब आ वाले को सही दिखेगा लेकिन इस वाले को सही नहीं दिखेगा। तो इसका सही हो जाएगा, देखिए ऑप्शन नंबर किसमें दिया गया है। तो यहाँ पर ऑप्शन लिखा है पहला, केवल आ चित्र में, केवल बा चित्र में, आ और वा दोनों में, आ वा दोनों में नहीं। तो इसका सही हो जाएगा पहले वाले चित्र में सही दिखेगा जो हमारा आ था। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्या दिया गया है, क्वेश्चन नंबर नौ हो जाएगा, दो चुंबकों के समान ध्रुवों को समीप लाने पर क्या होता है। यानी आपके पास यदि चुंबक है तो चुंबक आपने देखी होगी, यदि कोई रेडियो की चुंबक है यानी काली वाली, तो काली वाली चुंबक होती है, यदि बीच में से इसे तोड़ दिया आपने, तोड़ देते हैं यहाँ पर, तोड़ने के बाद आप इस जिस प्रकार जहाँ से तोड़ा था आपने उसी को अगर आप पास में लाएंगे यहाँ पर, यानी इसको पास में लाएंगे वैसे के वैसे, तो वो आप देखेंगे कि एक चुंबक दूसरी चुंबक को भगाती है, यानी बाहर को खींचती है, अपनी ओर नहीं खींचती है, बाहर को खींचती है एक बार, क्योंकि उनमें समान ध्रुव होते हैं। तो समान ध्रुवों में आप देखेंगे तो यहाँ पर ऑप्शन देखा है आकर्षण होता है, सदैव प्रतिकर्षण होता है, कभी आकर्षण कभी प्रतिकर्षण, या कुछ नहीं होता। तो ध्यान रखेंगे जब दो समान व्यक्ति हों या दो समान लाइट वाले तार हों या दो समान ध्रुवों वाले चुंबक हों, तो उनमें हमेशा क्या होता है, लड़ाई होती है, तो प्रतिकर्षित करते हैं, यानी दूर दूर भागते हैं, यानी प्रतिकर्षण होगा सदैव ही। इसके बाद अगला क्वेश्चन, और विपरीत जो होंगे तो विपरीत ध्रुवों में क्या होता है, आकर्षण होता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर हमारा दसवां, लंबाई का एसआई मात्रक क्या है। तो लंबाई का एसआई मात्रक क्या है, ऑप्शन लिखा है मीटर, सेंटीमीटर, मिलीमीटर और किलोमीटर। तो आपको पता है ये सभी लंबाई के मात्रक हैं, मात्रक हैं, लेकिन कौन सा पूछा हमसे, एसआई। एसआई मतलब क्या होता है, जो सभी जगह प्रयोग किया जाता है। तो ध्यान रखना सभी जगह हमारा प्रयोग किए जाने वाला मात्रक है ऑप्शन नंबर ए मीटर। क्या हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए मीटर। तो यहाँ पर हमने देख लिए हैं क्वेश्चन एक से लेकर दस तक के। क्वेश्चन नंबर एक से हमने दस तक का पूरा हल देख लिया है। इसके अगले वाले वीडियो में है तो हम शेष क्वेश्चनों का हल लेकर आने वाले हैं। यहाँ पर क्वेश्चन देख देखते हैं आप, यहाँ पर ये क्वेश्चन दिया गया हमारा ग्यारहवां, तो इसको देख लीजिए अच्छे से। इसका आंसर आपको मिलेगा अगले वाले वीडियो में, यानी ग्यारह से लेकर हम देखेंगे अगले के क्वेश्चन सेकंड वाले पार्ट में। शरीर में आयोडीन, लोहा और कैल्शियम की कमी से कौन से रोग हो सकते हैं, प्रत्येक की कमी से होने वाले रोगों तथा उनकी कमी को पूरी करने के लिए आवश्यक स्रोतों को यहाँ पर लिखना है। तो यहाँ पर ये क्वेश्चन लिखा है ग्यारहवां, तो अगले वाले वीडियो में हम इसका आंसर लेकर आएंगे। यदि आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए।